नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Aryan cricket prediction में। तो हम आज बात करेंगे T twenty women world cup का सेमीफाइनल मुकाबला, जो कि खेला जाएगा न्यूजीलैंड वर्सेस वेस्टइंडीज के बीच में। इन दोनों मुकाबला शारजा ग्राउंड पे खेला जाएगा शाम को साढ़े सात बजे अठारह अक्टूबर को। तो इन दोनों में से कौन सी टीम जीतने वाली है, इसके बारे में हम बात करेंगे। वेस्टइंडीज पिछला मैच मेरे भाई इंग्लैंड को क्वार्टर फाइनल में हरा के अपने सेमीफाइनल में जगह बनाई है। और वहीं आपको मालूम होना चाहिए कि साउथ अफ्रीका वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का मैच हुआ और उसमें ऑस्ट्रेलिया को मैच हरा के साउथ अफ्रीका ने अपना फाइनल में जगह बना चुका है ऑलरेडी। अब इन दोनों में से जो भी टीम आज जीतेगी वो फाइनल में जगह बनाएगी। तो इन दोनों में से कौन सी टीम जीतने वाली उसके बारे में हम आज बात करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा वॉच कर लीजिएगा। मैच प्रिडिक्शन सेशन टॉस जिन भाइयों को चाहिए, जो भाई बैक टू बैक लॉस में चल रहे हैं, आपको ट्रेडिंग में पैसा कमाना है या आपको फैंटेसी में पैसा कमाना है, तो वीडियो को पूरा वॉच कर लीजिएगा। न्यूजीलैंड वर्सेस वेस्टइंडीज का जो मुकाबला है शारजा ग्राउंड पे खेला जाएगा। अभी कुछ फिलहाल कुछ मैचेस जो दुबई ग्राउंड पे हुआ था, टाइम को होने वाला है शाम को साढ़े सात बजे। हम इस मैच में match prediction session toss pitch report venue head to head recent form grand league में किसको कैप्टन किसको वाइस कैप्टन बनाए, ये सारी चीजें हम कवर करने वाले हैं। मेरे भाई, जो मेरे भाई बैक टू बैक लॉस में चल रहे हैं, जो भाई अभी तक इधर उधर फर्जी टिपरों के चक्कर में पड़े हैं, एक बार हमारा channel Aryan Mehta number one tipper को ज्वाइन करिए। टेलीग्राम का चैनल जो है लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, जाके फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। दो हमारा ब्रॉडकास्ट नंबर है, दोनों को सेव कर लीजिएगा। और जो मेरे भाई फर्स्ट टाइम हम वॉच कर रहे हैं Aryan Cricket Prediction को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को जरूर से जरूर दबा दीजिएगा। सारे मैच का रिपोर्ट मैं आपको आर्यन मेहता नंबर वन टिपर जो मेरा चैनल है उस पर हम जरूर सारे मैच का रिपोर्ट हम करवाते हैं, ठीक है। बाकी अगर बात करते हैं वेन्यू स्टेटिक शारजा ग्राउंड की, तो टोटल 19 मैच खेला गया। फर्स्ट बैटिंग जीती है 10, सेकंड बैटिंग जीती है 9, ड्रॉ एक भी नहीं है। स्कोरिंग पैटर्न देखा जाए तो डेढ़ सौ के नीचे ही सोलह बार बना है, एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर तीन बार बना है, उससे ऊपर कोई स्कोर इस ग्राउंड पे देखने को नहीं मिला। एवरेज स्कोर एक सौ अठारह है, इस पे ज्यादा स्कोर आपको देखने को नहीं मिलेगा। एक सौ बीस तीस रन भी अगर इस ग्राउंड पे पहले बैटिंग करते हो जो भी टीम बना देगी वो भी डिफेंड हो जाता है इस ग्राउंड पे। अभी काफी शुरुआत में जितने भी मैचेस हुए शुरुआत में शारजा ग्राउंड पे लगभग छह सात मैचेस वो एक सौ बीस से एक सौ चौबीस के आसपास ही स्कोर बना और सारे सारे डिफेंड हुए इस ग्राउंड पे मैच, ठीक है। बाकी तो अगर हाईएस्ट स्कोर की बात करते हैं तो एक सौ इक्यावन है, लोएस्ट स्कोर की बात करते हैं तो 69 पे 10 विकेट इसमें यूएई ने बनाया था बहुत दिन पहले, दो हज़ार तेईस में मैच हुआ था यूएई और नमीबिया का, उसका है स्कोर, ठीक है। बाकी अगर बात करते हैं इस पिच कंडीशन की, तो बैटिंग कंडीशन एवरेज होने वाला है। अगर इस पे बात करते हैं पेस वर्सेस स्पिन को, तो किसको ज्यादा मदद मिलता है, तो इस ग्राउंड पे जो पे बॉलिंग स्पिन बॉलिंग है उसको ज्यादा मदद मिलता है। और सबसे ज्यादा विकेट इस साल भी देखा गया था चौबीस में कि सबसे ज्यादा विकेट जो है स्पिन बॉलर को ही मिला है, वहीं पेस को बयालीस विकेट। बात करते हैं रिसेंट मैच जो इस ग्राउंड पे हुआ है, India women versus Australia women का मैच हुआ था। देख सकते हैं एक सौ इक्यावन रन बनाए थे ऑस्ट्रेलिया वुमेन और उसको डिफेंड किया था।
उसके पहले बात करते हैं England women versus Scotland women में मात्र 113 रन बना था मेरे भाई, मात्र 113 रन बना था 20 ओवर में, और उसको भी डिफेंड कर दिया था इंग्लैंड वोमेन ने। आप देख सकते हैं New Zealand women versus Sri Lanka women का मैच हुआ था, ये मैच चेस हुआ था, ठीक है, ये मैच एक चेस हुआ है। बाकी उसके पहले जितने भी मैचेस हुए हैं, ये फिर बांग्लादेश वर्सेस वेस्ट इंडीज, यहाँ पर ये भी मैच चेस हुआ है। लेकिन अधिकतर आप मैच देखोगे ऑस्ट्रेलिया वर्सेस न्यूजीलैंड का मैच हुआ है, यहाँ पे भी आप देख सकते हो डिफेंड हुआ है। बाकी शुरुआत में बांग्लादेश वर्सेस पाकिस्तान का मैच हुआ, पाकिस्तान वर्सेस श्रीलंका का मैच हुआ, वो सारे डिफेंड है, मतलब अस्सी परसेंट आपको मैच यहाँ पर डिफेंड होते ही दिखेंगे इस ग्राउंड पे। बाकी अगर बात करते हैं हेड टू हेड, दोनों में सत्ताईस मुकाबला खेला गया, तेईस मुकाबला में सत्रह मैच तो न्यूजीलैंड जीती है, पांच मैच जीती है West Indies women. West Indies women को भी हल्के में नहीं लेना है, क्योंकि पिछला मैच इंग्लैंड को हरा के आ रही है, वो भी एक तरफा, दस पैसे का जैकपॉट, दस पैसे का जैकपॉट देखने को मिला था पिछला मैच में। New Zealand back to back matches जीत के आ रही है। और वही बात करते हैं वेस्ट इंडीज भी बैक टू बैक सारे मैचेस जीतते हुए आ रही है, पहला मैच लॉस हुआ था, बाकी सारे मैच जीत के आ रही है। बाकी वही बात करते हैं विनिंग परसेंटेज, जो फर्स्ट बैट सेकंड बैट दोनों का विनिंग परसेंटेज सेम है। जो भी टीम जीतेगी पैसे टॉस तो बैटिंग ही करेगी, क्योंकि इस ग्राउंड पर डिफेंड होने का ज़्यादा चांसेस है। अगर वही बात करते हैं प्लेइंग इलेवन, तो प्लेइंग इलेवन में आप देख सकते हैं हैली मैथ्यूज, जेम्स, जोसेफ, मेरे भाई बहुत खतरनाक बैटिंग किया था पिछला मैच में, और ये दोनों ने, इन दोनों के बदौलत एक तरफा मुकाबला कर दिया था। ये तो सिर्फ बल्ला चलाती है, अंधाधुन बल्ला चलाती है, डरती नहीं है, कोई भी बॉलर आ जाए मार, अच्छा खासा स्कोर बना दी थी, पचास प्लस स्कोर बनाई थी। और एक तरफा मुकाबला हैली मैथ्यूज और जोसेफ ने एक तरफा मुकाबला करके इंग्लैंड जैसी टीम को हराया था, और दस पैसे का जैकपॉट हुआ था, दस पैसे का जैकपॉट देखने को मिला था, ठीक है। और वही बात करते हैं कैम्बेल अच्छी प्लेयर है, डॉटिन खतरनाक प्लेयर है, समझ लो हार्दिक पांड्या के जैसा बैटिंग करती है, डॉटिन अच्छा प्लेयर है। आपको हेनरी हो गई, एलियाने और चेडिन, और आप बात कर लेते हैं वहीं पे फाइव फ्लेचर और हमरक और मुनिसार, ये होंगी आपका प्लेइंग अलेवन। इसमें मेरे भाई वेस्ट इंडीज में जो है ये खत, इसको आप रख सकते हैं अपने DREAM11 में। हैली मैथ्यूज हो गई, डॉटिन हो गई, इसमें फिर आप रख सकते हैं फ्लेचर को रख सकते हैं। ये सब चार वो प्लेयर जो है आप DREAM11 में अपनी टीम में जरूर रखिएगा, क्योंकि ये बहुत अच्छा खेले। अगर हैली मैथ्यूज और मेरा पिछला मैच में कैप्टन थी हैली मैथ्यूज, आपको बॉलिंग बैटिंग दोनों में पॉइंट देगी। हैली मैथ्यूज और क्यू जोसेफ और डॉटिन, तीनों में से कोई भी एक दो बैट्समैन अगर चल गया तो किसी भी टीम का पानी पिला सकता, पानी निकाल सकता, ठीक है मेरे भाई। बाकी अगर बात करते हैं न्यूजीलैंड प्लेयर्स की, तो Suzie Bates back to back अच्छा फॉर्म में चल रही है, प्लीमर हो गई, अगर खेल गई कुछ देर तो अच्छा तेजी स्कोर बनाती है। एमली कर हो गई, सोफी डिवाइन ऑलराउंडर, इसको भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन में अपनी टीम में देख सकते हो। हेलीडे हो गई, मैडी ग्रीन, गाजे, जेस्कर, रोसेमायरी, ली तहू और कार्सन। ये अच्छा खासा पैक टीम है, बैलेंस टीम आपको न्यूजीलैंड का दिखेगा। ऐसा नहीं है कि शुरुआत के ही कुछ बैट्समैन अच्छा खेल रहे हैं, जैसे वेस्ट इंडीज में जो दिखता है आपको कि शुरुआत के दो तीन ही बैट्समैन अगर अच्छा चल गया तो, तो वो जीत जाएगी, लेकिन अगर दो तीन विकेट शुरुआत में गिर गया तो मिडिल ऑर्डर और जो पीछे हैं उतना वो खास उनके पास बैट्समैन और अच्छा नहीं कि मैच को दूर तक लेके जाए। लेकिन इनके पास क्या है, एक पैक टीम है, आपको गैज तक आपको अच्छा खासा इनके पास टीम है और बैलेंस टीम आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अब वही बात कर लेते हैं टीम फैंटेसी टीम में कि किसको कैप्टन किसको वाइस कैप्टन बनाना है। तो आप विकेट कीपर में कैम्बेल को रख सकते हैं, सूजी बेट और क्यू जेसेफ।
ठीक है, इनको बैटिंग में आप ले लेना। वहीं बात करें ऑलराउंडर डिपार्टमेंट में तो हैली मैथ्यूज को मैं हमेशा कैप्टन बनाया अपनी टीम में। पिछला मैच में बहुत ज़्यादा पॉइंट दी थी, इस मैच में भी आपको देगी पॉइंट। डॉटिन हो गई, सोफी डिवाइन हो गई, एमली कर हो गई, और फ्लेचर, तहु, आर मायर और कार्सन। ये आर मायर बहुत अच्छा बैट बॉलिंग अच्छा करती है ये, कार्सन, तहु, फ्लेचर, ठीक है। तो ये हमारी फैंटेसी टीम है। बाकी आपको मैच प्रिडिक्शन सेशन टॉस चाहिए, हमारे चैनल पे जाइए, नीचे लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जाके ज्वाइन कर लो फटाफट, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।